B A third year home science students and M A M S C food and nutrition students. इसके पहले के क्लासेस में हम लोगों ने Lactating मदर्स की आरडीए के अकॉर्डिंग क्या रिक्वायरमेंट होती है इसके बारे में पढ़ा था। अब हम लोग एक एक न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट के बारे में पढ़ रहे पढ़ने जा रहे हैं। जैसे फर्स्ट जो न्यूट्रिएंट है वो मैं आज आपको बताऊंगी, energy requirement for a lactating mother. Energy मतलब ऊर्जा की आवश्यकता एक दूध पिलाने वाली माँ के लिए क्या होती है। एक दूध पिलाने वाली माँ की जो ऊर्जा की आवश्यकता है वो कई बातों पर निर्भर करती है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि जब वो प्रेगनेंसी के टाइम में होती है तो पूरे नौ महीने नौ दिन में माँ के शरीर में ऊर्जा एडिपोज टिश्यूज़ में स्टोर हो जाती है और ये धीरे धीरे स्टोर होती रहती है। ये जो स्टोर्ड ऊर्जा होती है एडिपोज टिश्यू में से निकल कर जब माँ लैक्टेशन फेज़ में आती है, बच्चे को अपना दूध पिलाने लगती है, तो ये एडिशनल टिश्यूज़ में से स्टोर्ड ऊर्जा या एनर्जी निकल कर माँ के मिल्क में आ जाती है, जिससे बच्चे की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट पूरी होती है। इसी बात को हम लोग ऐसे समझते हैं, the additional energy needed for lactation is drawn from the maternal adipose tissues stored let down during pregnancy. The additional energy needed for the lactation, energy जो प्रेगनेंसी के दौरान मैंने आईसीएमआर का चार्ट बताया था और लैक्टेशन के समय भी आईसीएमआर के चार्ट के विषय में आपके साथ पिछले क्लास में ही डिस्कशन हुआ है कि लैक्टेशन को फे, के फेज़ को हम लोग दो पार्ट्स में बांट करके पढ़ रहे हैं। एक तो लैक्टेशन का फर्स्ट फेज़ जो होता है वो जीरो टू सिक्स मंथ का होता है और दूसरा फेज़ मैंने आपको बताया था सेवन टू ट्वेल्व मंथ्स का होता है। आईसीएमआर के अकॉर्डिंग जब एक लैक्टेटिंग विमेन का जीरो टू सिक्स मंथ का फेज चल रहा है, यानी उसका बच्चा जीरो से लेकर जन्म से लेकर छः माह का है, तो उस दौरान उसे अपने आहार में ज़्यादा ऊर्जा लेनी होती है या ज़्यादा ऊर्जा की उसे आवश्यकता होती है जबकि 12 से 7 से 12 माह का जब उसका बच्चा होता है वह या वह सेकेंड फ़ेज़ में जब लैक्टेशन की होती है तो उसे कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ये चाहे फ़र्स्ट फ़ेज़ में Lactating Mother हो, ज़ीरो टू सिक्स मंथ के बच्चे को फीड करा रही हो या सात से बारह माह के बच्चे को फीड करा रही हो, उसे हमेशा आईसीएमआर के अकॉर्डिंग अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ये ऊर्जा उसे सबसे ज़्यादा प्रेगनेंसी के टाइम जो उसके एडिपोज टिश्यूज़ में एनर्जी स्टोर है, वही ऊर्जा निकल कर माँ के दूध में आ जाती है और माँ के दूध में माँ को पूरी ऊर्जा की आवश्यकता पूरी करने में मदद करती है। दूसरा important point, depending on the adequacy of these stores, additional energy input may be needed in the lactating women's daily diet. एक तो पहली इंपॉर्टेंट बात जो मैंने अभी आपको बताई कि एडिपोज टिश्यू से जो स्टोर्ड एनर्जी है वो तो एक Lactating Mother को मिली जाती है और इसके अलावा भी Lactating Mother को अपनी डाइट में इस प्रकार का आहार लेना चाहिए ताकि उसकी प्रतिदिन की जो ऊर्जा की अतिरिक्त आवश्यकता आईसीएमआर के द्वारा बताई गई है वह पूरी हो सके। This is the reason ICMR 2010 prescribed additional calories 600 and 520 respectively for 0 to 6 months and 7 to 12 months. Though actually the body um, may require more than 1000 additional calories. ICMR 2010, जैसा कि मैंने चार्ट में भी आपको बताया था कि लैक्टेशन का जो दो फेज़ है, एक तो फर्स्ट फेज़ है ज़ीरो टू सिक्स मंथ और दूसरा फेज़ है seven to twelve month. Zero to six month में एक Lactating Mother को जो भी according to work sedentary worker है, मॉडरेट वर्कर है या हैवी वर्कर है, उससे तीनों कैटेगरी की वो मदर हो तो उसे किसी भी कैटेगरी में 600 किलो कैलोरीज को ऐड करके लेना होगा। अगर उसका सेकेंड फेज़ है यानी सेवन टू ट्वेल्व मंथ्स का उसका बेबी है जिसे वो फीड करा रही है तो उसे केवल 520 किलो कैलोरीज टोटल कैलोरीज में ऐड करके लेनी होंगी। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने आपको बताया था कि यदि कोई सेडेंट्री वर्कर Lactating Mother है।
तो उससे नॉर्मली 1900 किलो कैलोरीज 1900 किलो कैलोरीज की प्रतिदिन आईसीएमआर कहता है आवश्यकता होती है। तो अगर वो लैक्टेशन के फ़र्स्ट फ़ेज़ में है, यानी ज़ीरो टू सिक्स मंथ के बच्चे को अपना दूध पिला रही है तो 1900 प्लस 600 किलो कैलोरीज उसको ज़्यादा लेनी चाहिए, जोड़ करके लेनी चाहिए। और यदि मदर सात से बारह माह के बच्चे को अपना दूध पिला रही है तो 1900 प्लस 520 किलो कैलोरीज उसे पर डे लेना चाहिए, यानी कि उसे अपने शरीर की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए अतिरिक्त लैक्टेशन के फ़ेज़ में, चाहे वो प्रथम फ़ेज़ हो या द्वितीय हो, उसे 1000 किलो कैलोरीज ज़्यादा कंज्यूम करनी चाहिए अपनी डाइट के थ्रू। तो एनर्जी का जो एडिशनल रिक्वायरमेंट है बेटा, उसको भी हम लोगों को समझने की आवश्यकता है। The additional calories are required for a lactating mothers because ये जो हम लोग एडिशनल 1000 किलो कैलोरीज लेने की बात कर रहे हैं, इसके लिए इसकी जो आवश्यकता होती है वो दो बातों पर निर्भर करती है। पहली चीज़ तो ये एनर्जी कंटेंट, पहला है एनर्जी कंटेंट कि माँ के दूध से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है। तो an average daily milk production for lactating women is 680 ml, though some women may produces as much as 1000 ml. मैंने आपको ये पिछले क्लास में बताया था कि W H O, F A O जो भी हमारी एजेंसीज़ हैं, ये इंटर ये वर्ल्ड लेवल की जो एजेंसीज़ हैं, इन्होंने बहुत सारी स्टडीज़ की और इनकी स्टडीज़ से ये परिणाम निकले हैं कि जो हेल्दी लैक्टेटिंग मदर्स होती हैं, ज़्यादातर healthy lactating mother zero to six month के फेज़ में सिक्स एट्टी एम एल से लेकर वन थाउजेंड एम एल तक मिल्क पर डे अपने ब्रेस्ट से सिक्रीट करती हैं। तो जो माताएँ इतना ज़्यादा मिल्क अपने ब्रेस्ट से सिक्रीट कर रही हैं, तो उस मिल्क को बनाने के लिए, उस मिल्क के तैयार होने के लिए एक माँ को अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता निश्चित रूप से होती है। अब हम लोग मिल्क की कैलोरी वैल्यू को समझें तो calorie value of human milk is 70 kilo calories per 100 ml। ऐसा माना गया है कि ये स्टडीज़ ने ये प्रूफ किया है कि अगर मदर का 100 एम एल मिल्क लिया जाए तो उससे 70 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। यदि 100 किलो कैलो 100 एम एल दूध से 70 किलो कैलोरीज ऊर्जा प्राप्त हो रही है और अगर कोई महिला Lactating Mother जो हैं वो 680 एम एल पर डे अगर मिल्क अपने ब्रेस्ट से प्रोड्यूस कर रही है तो इसका मतलब हुआ कि 6.8 इंटू सेवेंटी निकालो तो 480 किलो कैलोरीज। 680 एम एल अगर वो कंज्यूम करेगी तो 480 किलो कैलोरीज ऊर्जा उसके शरीर से, उसके दूध के द्वारा प्राप्त होगी। ये इतना दूध प्रोड्यूस हो रहा है और उससे इतनी ऊर्जा प्राप्त हो रही है, इसका मतलब है कि माँ को ऊर्जा की आवश्यकता है, अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता है। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी कि हम मिल्क की कैलोरी वैल्यू को अगर ह्यूमन मिल्क की निकालते हैं तो ये पाया गया है कि अगर मदर्स मिल्क 100 एम एल लिया जाए तो उससे 70 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है और एक माँ की ब्रेस्ट से यदि 680 एम एल मिल्क प्रोड्यूस हो रहा है तो उस मिल्क से 480 किलो कैलोरीज प्राप्त होंगी। यानी 480 किलो कैलोरीज को प्राप्त करने के लिए माँ को अपने भोजन में अतिरिक्त ऊर्जा प्राप्त करनी चाहिए भोजन के द्वारा, और जो एडिपोज टिश्यूज़ में स्टोर्ड एनर्जी है उसको भी वो मिल्क में प्रोड्यूस करने के लिए ले सकती हैं। The efficiency of conversion of diet calories to milk calories is 80%. Diet के द्वारा जो भी कैलोरीज ली जाती हैं वो मिल्क की कैलोरीज में 80% कैलोरीज कन्वर्ट हो जाती हैं। ड्यूरिंग सेवन टू ट्वेल्व, जैसे मैंने अभी ज़ीरो टू सिक्स मंथ की बात की, during seven to twelve months यानी लैक्टेशन का सेकेंड फेज़ है, the milk produce is 580 M L. यहाँ तो 680 एम एल मैंने पहले भी आपको बताया कि ज़ीरो से छः माह यानी पहला जो फेज़ होता है उसमें माँ के ब्रेस्ट से ज़्यादा दूध सिक्रीट होता है, जबकि सेवन टू ट्वेल्व मंथ्स में का जब बेबी होता है तो माँ के दूध की मात्रा कम हो जाती है। माँ के दूध की मात्रा कम होती है, इसीलिए बच्चे को केवल दूध पर ही नहीं पाला जा सकता, बल्कि छः महीने के बाद उसका अन्नप्राशन कराया जाता है और उसे ऊपरी आहार, वीनिंग फूड्स यानी ऊपरी आहार से इंट्रोड्यूस कराया जाता है, ताकि उसके शरीर की जो आवश्यकता है वो केवल दूध से पूरी नहीं हो पा रही, उसे ऊपरी आहार जैसे दाल है, फलों का रस है, सब्जियों का सूप है, हम्म, दाल चावल मैश करके या दूध में रोटी को मैश करके या दाल में मैश करके खिलाने की आवश्यकता होती है, ताकि उसकी जो कैलोरीज़ की रिक्वायरमेंट है वो बच्चे की बढ़त के अनुसार पूरी हो सके। तो यही बात मैं आपको समझा रही हूँ कि during seven to twelve months the milk produces is 580 ml which has a gross energy content of 415 kilo calories. जैसे हम लोगों ने देखा कि 680 ml जब माँ के ब्रेस्ट से मिल्क प्रोड्यूस होता है तो 480 किलो कैलोरीज की आवश्यकता या 480 किलो कैलोरीज जो हैं वो प्रोड्यूस होती हैं, इस मिल्क के द्वारा प्राप्त होती हैं। तो 580 ml अगर उसके ब्रेस्ट से मिल्क निकल रहा है तो उनसे 415 किलो कैलोरीज उस मिल्क के द्वारा प्राप्त होंगी। यानी हर हालत में माँ को अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होगी, चाहे वो लैक्टेशन के ज़ीरो टू सिक्स मंथ यानी फर्स्ट फेज़ में हो या सेवन टू ट्वेल्व मंथ के फेज़ में हो, उसे हमेशा एक्स्ट्रा या एडिशनल कैलोरीज़ की आवश्यकता होती है। एक तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है मिल्क प्रोडक्शन, यानी मिल्क के निर्माण के लिए जो भी मेटाबॉलिक फंक्शंस बॉडी में होते हैं माँ के, वो सारे मेटाबॉलिक वर्क को करने के लिए अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। The milk production, the metabolic work involved in producing this amount of milk requires around six, mm, around 570 kilocalories for first six months and 510 kilocalories for 7 to 12 months. इसी तरह मिल्क के प्रोडक्शन के लिए जो ऊर्जा की आवश्यकता या जो मेटाबॉलिक फंक्शंस बॉडी में माँ के होते हैं उसको अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है। उसमें उसे शुरू के जो सिक्स मंथ होते हैं उसमें दूध के निर्माण के लिए या दूध के प्रोडक्शन में जो मेटाबॉलिक फंक्शंस हो रहे हैं उनके लिए 570 किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है और सेवन टू ट्वेल्व मंथ्स में 570 किलो कैलोरीज ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यानी Hence, the lactating mother during 0 to 6 months requires 680 kilocalories for the energy content of milk and 570 kilocalories for the metabolic work of milk production. अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि ज़ीरो टू सिक्स मंथ में दो बातें हो गई, एक तो एनर्जी कंटेंट के लिए ऊर्जा की आवश्यकता और दूसरा मिल्क के प्रोडक्शन में जो मेटाबॉलिक वर्क हो रहा है उसके लिए ऊर्जा की अतिरिक्त आवश्यकता होती है। तो ज़ीरो टू सिक्स मंथ में छः से अस्सी किलो कैलोरीज जो हैं वो माँ को चाहिए होती हैं जब वो जिस समय माँ जो है वो ज़ीरो से छः माह के बच्चे को अपना दूध पिला रही है और 570 किलो कैलोरीज मेटाबॉलिक वर्क के लिए चाहिए, यानी 680 plus 570 is equal to 1250 kilo calories total चाहिए। But an additional amount of 600 kilocalories are suggested by ICMR Expert Committee 2000 2010. मतलब 2010 में जो आईसीएमआर कमेटी ने सजेस्ट किया, अभी मैंने आपको फिर पहले भी बताया था कि plus 600 kilo calories zero से छः माह के फेज़ में एक्स्ट्रा एक Lactating Mother को लेनी चाहिए। हम्म, और बाकी जो रेस्ट कैलोरीज हैं वो utilize from the stored energy during pregnancy. एक तो डाइट के थ्रू प्लस 600 किलो कैलोरीज और जो प्रेगनेंसी के दौरान उसके शरीर में जो एडिपोज टिश्यूज़ में एनर्जी स्टोर हुई है वो वहाँ से उसको प्राप्त करनी चाहिए। Additional energy may be require if the lactating mother is in. अब ये आपको तो समझ में आ गया कि एक्स्ट्रा एडिशनल कैलोरीज दो फेज़ के लिए अत्यंत आवश्यक हैं, एक तो एनर्जी कंटेंट के लिए और दूसरा मिल्क प्रोडक्शन में मेटाबॉलिक वर्क करने के लिए। लेकिन इसके अलावा भी कुछ और कारण भी होते हैं कि Lactating Mother को ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है कुछ फेजेस में, जैसे टीनेजर। यदि कम उम्र की एक Lactating Mother है, टीनेजर का मतलब कम उम्र की Lactating Mother है, तो उसे ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी। Feeding more than one child, यदि किसी महिला के, यदि किसी माँ के ट्विंस बच्चे हैं और वो दो बच्चों को एक साथ फीड करा रही है तो उसे और भी ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी। अंडरवेट, यदि उसका बच्चा बहुत ही अंडरवेट है यानी बहुत कमज़ोर बच्चा है तो माँ को और ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी, और या माँ भी अंडरवेट है, इन दोनों ही कंडीशन में माँ को अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होगी ताकि वह भरपूर मात्रा में दूध का निर्माण कर सके। इफ़ शी ऑल्सो प्रेग्नेंट, कभी-कभी ये होता है कि माँ जब दूध पिलाने के फेज़ में ही होती है तभी वो दोबारा फिर प्रेग्नेंट हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में तो उसको बहुत ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। आज स्टूडेंट्स मैंने आपको energy requirement for a Lactating Mother के बारे में डिटेल में सारी बातें समझाई हैं, और जो जिन भी स्टूडेंट्स की कोई क्वेरी हो तो आप चैट बॉक्स में भी डाल सकते हैं और पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.